Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कुछ ऐसे मसाले की रेसिपी जिससे आपके खाने का स्वाद हो जाएगा दोगुना। तो आइए शुरू करते हैं। ये ली है मैंने साबुत लाल मिर्च और इनसे बनाएँगे हम Chilli flakes. आप इन्हें कुछ देर धूप में सुखा लीजिए, अगर धूप नहीं है तो आप इन्हें पैन में रोस्ट कर लीजिए। कुछ देर ठंडा होने के बाद आप इन्हें हाथ से क्रश कर सकते हैं। और अगर आप हाथ से क्रश नहीं करना चाहते तो आप इसे जार में डालकर ग्राइंड कर सकते हैं। और इन्हें एक मिनट ग्राइंड करने के बाद हमारे Chilli flakes रेडी हैं। और ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसे Chilli flakes बने हैं। तो आइए शुरू करते हैं Oregano बनाना। ये अजवाइन का प्लांट है जो हम सभी के घर में होता है। मैंने इसे कट कर लिया है। आपको जितना Oregano बनाना है आप उसी हिसाब से अजवाइन का प्लांट ले सकते हैं। और अब मैंने इन्हें वॉश कर लिया है। उसके बाद हम इसकी पत्तियाँ निकाल लेंगे। इनकी पत्तियों को वॉश करना ज़रूरी है क्योंकि इसकी पत्तियाँ मोटी होती हैं और उन पर रुआ होता है तो उन पर डस्ट हो जाती है। और अब पत्तियों को हटाने के बाद जो हमारे पास ये टहनियाँ बची हैं, हम इन्हें दोबारा से मिट्टी में गमले में लगा सकते हैं और हमारे पास फिर से अजवाइन का प्लांट रेडी हो जाएगा। और अब पत्तियों को मैंने धोया था तो इन पर पानी लग गया है और अब हम इसे एक कपड़े में डालकर सुखा लेंगे। और अब पैन को गर्म करके लो फ्लेम पर हम पैन में सारी पत्तियाँ लगा देंगे। और देखिए पत्तियों को अब हम पलट देंगे। पत्तियों का पानी सूखना शुरू हो गया है और थोड़ी देर में ही ये पत्तियाँ पानी निकल जाने के बाद क्रिस्पी होना शुरू हो गई हैं। और अब हम इन्हें एक तरफ करके दूसरी पत्तियाँ भी लगा देंगे। और अब देखिए ये सारी पत्तियाँ सूख गई हैं और अब हम इन्हें हाथ से ही क्रश कर लेंगे। घर पर बनाई हुई Oregano का कलर ज़्यादा ग्रीन होता है, लेकिन कुछ समय रखने के बाद यह सेम कलर हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो इसमें रखते टाइम आप लहसुन का पाउडर मिला सकते हैं, इससे वही टेस्ट आएगा आपको।
ये लिया है मैंने Kadhi patta, इसे मैंने धोकर सुखा लिया है और सूखने के बाद देखिए ऐसी पत्तियाँ हो जाती हैं जिन्हें हम टहनी से हटा कर रख लेंगे और इन्हें एक डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं।
अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.